कैसे हैं आप सब विंटर आ चुकी है अल्मोस्ट 1.5 मंद से उरिसा में और आपके यहां पर भी विंटर चल रही है जो कि बहुत ही अच्छी लग रही है अभी का जो टाइम है ठंड़ ठंडा मौसम और यहां पर उरिसा में मैं जब शूट कर रही हूं यहां पर मौसम बहु के वज़े से और लो प्रेशर डिप्रेशन के वज़े से ठंड बहुत ज्यादा हो गई है और पूरा चिल्ड वाला मौसम है तो एनिवेस मैं आप लोग के साथ आज एक हॉल वीडियो शेयर करूंगी शायद यह मेरी फर्स्ट हॉल वीडियो है सो मैं रिसेंटली नाइका क पिंक फ्राइडे सेल से कुछ प्रोडाक्स मंगवाई थी जो कि मेरे यूसफुल प्रोडाक्स है मेरे लिए सो यह सारे प्रोडाक्स मैं आप लोग कैसा शेयर करूंगी ताकि आपको भी थोड़ा हेल्फुल हो जाए यह वीडियो आपको सिलेक्ट करने में अल्रेडी क्योंकि आज कल मैं अपने लेड ट्वेंटी में हूँ तो मैं समझ चुकी हो ज्यादा वेस्टेज और मेकप और उसके उपर जितना ही आपको चाहिए उतना ही आप इन्वेस्ट कीजिए ज्यादा इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है स्किन कर सकते हो लेकिन जितना यूस मैं अभी समझ चूकी हो पहले मैं मेकप चिन केर के उपर ज्यादा खर्चा करती थी और सकी चलता है लेकिन में अपयूसीब मेकप जैसे कि बहुत सारे लिपस्टिक्स आप लोग उने में तो देखा होगा अभी भी मेरे पास बहुत सारे युप्स्टिक्स नेल पेंट से और बहुत सारे प्रोडाक्स हैं मेकप के लेकिन अभी मैं समझ गई हूँ जितना चाहिए उतना ही मैं इन्वेस्ट करती हूँ आप लोगों को जो भी यह सारे प्रोडाक्स में से जो भी अच्छा लगा आप लोग उसको खरीच सकते हैं लेकिन ज्यादा एक्सेसिफ इन्वेस्टमेंट करने की ज़रत नहीं जो भी यूसफुल के प्रोडाक्स हों आप लोग उसको परचेस कर सकते हो तो बीना देर को एक किये हुए चलिए स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को दिखाते हूं मेरे साइड में मैं टेबल में रख दी हूं सारे प्रोडाक्स आप लोगों के साथ शेयर करूंगी देखिए मैं आपर क्यामरा थोड़ा देख सकते हूं तो मैं पहले स्टार्ट करती हूँ मेकप से पहले जो मेरा लाक मे एपसिलूट का आइशाडव पैलेट था वह अल्मोस्ट 3-4 मन्स में एकस्पैर ही हो जा रही है तो उसके वज़े से मैं यह मेकप रिवलीशन का आइशाडव पैलेट जो कि यहां पर मेकप रिवलीशन मेकप रिवलीशन लंडन ट्रॉपिकल कार्निवल शाडव पैलेट यहां पर आप लोग देख सकते हो और नेट वैट 18 इन्टू 0.035 तो यह आप लोग देख सकते हो इसमें शायद 18 आइशाडव के जो होंगे इसमें कलस तो यह इस तरह का दिखता है और मैं आप लोगों को दिखाती हूं देखिए बहुत ही खुबसरत सारे कलस इसमें मैच शिमर सब हैं तो मेकप वीडियो के लिए और अपने टूडे लाइफ है मेकप के लिए यह लाई हूं तो इसका इमर्पी जो है 1900 समसिंग का था लेकिन सेल में मुझे यह वही 30 25 30 परसंट में यह मुझे मिल गया तो सेल सबसे अच्छी बात होती है सेल के टाइम आप लोग परचेस कर सकते हो थोड़ा डिसकाउंट मिल जाएगी और नॉर्मल डेज में जो भी सारे प्रडॉक्स में डिस एक लाक में 925 और शेड है आइवरी टेन शायद हाँ टेन आइवरी इसका भी में परचेस की हूं मेरा शेड है यह तो यह कंसिलर हो गया और बाइद वे इस टाइप का एक बड़ा सा बड़े से डब्बे में सारे पैकेस्ट होके आया था पैक्ट होके तो तीन डब्बे मे आये थे तो मैं दिखा दी डब्बे तो यह हो गया कंसीलर वाला फिर आप लोगों को दिखाती हूं मैं यह लाख में का इंस्टा लाइनर सबकी फेवरिट होती है ब्लाक यह मेरे पास ब्लू शेड में है ब्लाक का खतम हो गया तो इसको भी मैंने परचेस कर लिया और हंडर सम्थिंग का मिला मुझे फिर दो नेल पेंट मैंने मंगाया है एक शायद यह आप लोग देख सकते है और एक और एक रेडिश टोन में तो यह वाला मैंने अपने हाथों में अभी लगाया है यह है मिस क्लेयर का जेल इफेक्ट नेल पॉलिश जी टेन शेड में और से सेवेंट रूपीज शायद सेवेंट रूपीज के आसपास है यह भी मुझे 50 या 60 सम्थिंग में मिला और लोटस का यह कला की नेल एनमेल इसका जो प्राइस है मुझे याद नहीं है यहां पर हाँ 160 यह भी मुझे 120-25 तक का मिला तो यह हो गया और यहां पर मेक अप का इतना ही है मेरे पास और यह माई ग्लाम का यहां पर एक मुझे फ्री मिला था यह बहुत ही अत्रंगी सा कलर है जो कि मुझे पसंद है लेखें परपल टाइप का है तो इसकी जो एमार पी है 3.95 लेकिन शायद यह फ्री मिला था या फिर मैं पर्चेस की थी काक में मुझे याद नहीं है बहुत ही अगर मिला होगा तो बहुत ही डिसकाउंट चल रहा था इसमें तो यह हो गया I guess इतना ही है मेकप का तो मैं यहां पर आप लोग के साथ स्किन केर प्रड़क्स शेयर कर लेती हूं तो फर्स्ट सॉरी गैस ट्रेन की आवाज पास में ही स्टेशन है ट्रेन गुजर रही है तो आवाज आ रही है तो आप लोग उने तो मेरे पिछले वाले वीडियो में देखा होगा बी ब्लंड का में शांपू और कंडिशनर यूज करती हूं अचली हर्वल एसेंस बी ब्लंड और दोतिंग टाइप के यूज करती हूं मैं अपने हैर के अ तो यह मुझे यह शायद 399 कंडिशनर है शांपू का प्राइस है 399 तो मुझे वही 6 टोटल 650 या फिर सम्थिंग का कुछ मिला था है यह जो डील में तो यह हो गया फिर मैं दो बोडी वाश जो की एक ही ब्रांड के हैं लक्स के एक ब्लाक करेंट या फिर वो जो पर्पल क मैं पहले यूज कर चुकी हूँ लेकिन यह वाला दो वेरियंट में इसका एक बोडी स्क्रब भी मैं लाना चाहते लेकिन आउट अट अव स्टॉक हो गया तो मैं नहीं ला पाई बहुत ही हाइप्ट प्रोड़क्ट है इसका जो स्क्रब और यह वाला यह भी मैं यूज कर करने के लिए लाई थी इसका वी अगर आप लोग रिव्यू देखना चाहते हो तो मैं दे दूंगी थोड़े दिन यूज करने के बाद तो लक्स तो ट्रस्ट वर्दी ब्राइंड है और यह जो है मिला था तो यह दोनों होगे बॉड़ी वाश फिर यह आप पर मैं VLCC का स्पेसिफिक्स प्रोफेशनल ब्राइटनिंग फेशल किट नरिश रिजुविनेट्स और ब्राइटन स्किन और स्किन टाइप डेवलोप्ट बाइ जीवी सिंगापोर तो इसका मैं एक फेशल किट मंगाई हूँ जो कि इसकी MRP है 250 रुपीस मुझे 220 शायद का मिला था घर पर फेशल वगरा कभी इक बार जरौत हो तो मैं करती हूँ फिर उसके बाद मेरी फेवर्ट जो है बायोटिक का फ्रूट ब्रैटनिंग लिब बाम लाइटेंस और लिब टोन्स तो इसका भी मैं प अच्छा एक लिब बाम है लिब लाइटनिंग के बारे में मैं बता नहीं सकते लेकिन बहुत ही अच्छी एक लिब बाम आप लोग देख सकते हूँ यह पूरा नया है जस्ति नया था मैं थोड़ा से ट्राइक कर रही थी क्योंकि मुझे रयाद आ गई जब मैं पहले उसक इसको भी मंगवा दूँ तो यह हो गया इसकी MRP है 210 यह मुझे 155 65 का मुझे मिला था तो यह हो गया फिर लैक में पीच मिल्क लाइट वेट मॉस्टराइजर 24 आंस्टिकी 250 ml प्राइस का और आप लोग देख सकते हो मेरे पास मामार्ट का एक बोडी लोशन है तो मॉस्टर के तौर पर इसको और मेरे दो तिन प्रोडाक्स है में यूज करूंगी और फिर कभी कबार होगा तो बॉडी लोशन के तरह भी यूज कर सकती हूं में तो यह बहुत ही अच्छी मेरी सबसे फेवरिट और सबसे पूरानी स्किन केर प्रोडाक्ट है जो कि मैं फर्स टाइम इसको ही यूज करे थी जो वह ग्लास के बॉटल में जब आता था यह हो गया फिर उसके बाद हिमालया नैचरल ग्लो रोस फेस जेल इसको भी मैं पर्चेस की हूं इसका एक रिव्यू वीडियो भी मैं डाल चुकी हूं शाय जितना तक मुझे जितना तक याद है तो इसको मैं सेकर्ण टाइंग पर्चेस कर रहे हूं और इसकी मेर। i sino के एम आरपी 85 रूपीज मुझे आउन 75 का मिला था फिर यहां पर प्रोटीन धार क्रीम हिमालयाग नैटी रूपीज का है मुझे 80 या 75 रूपीज में ग्लाथा फिर यहां पर बायओटिक के आरगे ओल हैं जि प्रवाइड करता है इसको भी लाई हूं 330 रुपीज मार्पी है 165 नहीं I think 265 उतना तक मिला था मुझे एक्चली याद नहीं है जिता में याद करकर के बोली हूं फिर अभी यह कैरोड से रांटा एजिंग आफ्टर बाथ बॉड़ी ओई इसकी 135 मार्पी बहुत ही अची ब proktes로 или क्राइड फुर्ण पर गलो अची फुरू गरीव बहुत ही अच्छी है प्रगम की सारी प्रॉडुक्स के फ्रगम्स बहुत ही अच्छी होते हैं तो यह हो गया तो यह सारे प्रडुक्स में Ikea Pink Friday sale में regime की हूं में और की थी नहीं इक हंची परॉटं की ती नहीं हो ट सारे आपके बच्छत हो सकती हैं तो यह इनमें से जो भी यूसूर प्रडक्स हैं आप ज़ारूर। ज़रूर। तो फिर ज़रूर अपलोग पर्चैस करना आप के एक अकॉर्डशुल परद बतने वीडियो ज़रूर। Sakshाना आपके बतने आपके सहां जुब गविन देजिए और गविन देजिए